किसी भी देश के नागरिक के लिए नागरिक सम्मान मिलना गर्व की बात होती है और उससे भी ज़्यादा गर्व की बात होती है अपने देश के लिए कुछ करने की इच्छा शक्ति। इसी इच्छा शक्ति के फल के रूप में किसी भी व्यक्ति को सम्मानित किया जाता है। भारत का सबसे बड़ा सम्मान भारत रत्न है, लेकिन भारत रत्न के बारे में आप कितना जानते हैं? आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं भारत रत्न से जुड़े कुछ अहम बिंदु। Hello and welcome to Snoop Box. मेरा नाम है साहिबा खान। बचपन में जब हम घर के काम करने के बाद मम्मी हमें हमारी मनपसंद की चीज़ें देती थी तो लगता था मानो मेहनत रंग लाई। तो फिर सोचिए अपने क्षेत्र में सर्वोत्तम काम करने पर भारत रत्न मिलने पर क्या खुशी मिलती होगी। भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो राष्ट्रीय सेवा के फलस्वरूप दिया जाता है। साल 2011 से पहले ये सम्मान कला, साहित्य, विज्ञान और खेल आदि क्षेत्रों के लिए भारत रत्न दिया जाता था, लेकिन 2011 में इसमें संशोधन करके अब बिना किसी भेदभाव के किसी भी क्षेत्र में सर्वोच्च योगदान देने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। इस सम्मान की स्थापना की बात करें तो आज़ादी के बाद भारत के पहले राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद ने 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की थी। अन्य अलंकरणों के समान इस सम्मान को भी नाम के साथ पदवी के रूप में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। पहले इस सम्मान को मरणोपरांत देने का प्रावधान नहीं था, बाद में 1955 में इसे जोड़ा गया। इसके बाद 13 लोगों को यह सम्मान मरने के बाद दिया गया। किसी भी व्यक्ति को भारत रत्न देश के राष्ट्रपति देता है। भारत रत्न किसे देना चाहिए, इसके लिए नाम का प्रस्ताव देश के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को देते हैं। एक साल में प्रधानमंत्री अधिक से अधिक 3 लोगों को भारत रत्न देने का प्रस्ताव राष्ट्रपति को दे सकते हैं। एक वर्ष में अधिकतम 3 लोगों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है। लेकिन भारत के इतिहास में दो बार, जी हाँ, दो बार ऐसा हो चुका है जब प्रधानमंत्री ने अपने कार्यकाल में खुद को ही भारत रत्न के लिए नॉमिनेट किया हो। कांग्रेस सरकार में पंडित जवाहरलाल नेहरू को 1955 में भारत रत्न दिया गया था और उस वक्त वे खुद प्रधानमंत्री थे, तो फिर उन्हें ये सम्मान कैसे दिया जा सकता है? तो तर्क दिया गया था कि तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने खुद ही तय कर लिया था कि नेहरू को ये सम्मान दिया जाए। इसके रिटर्न गिफ्ट के तौर पर उन्नीस सौ बासठ में समाज सेवा के लिए राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न दिया गया। ऐसा ही 1971 में भी हुआ, जब तत्कालीन राष्ट्रपति वी वी रमन ने उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को भारत रत्न से नवाजा और बदले में 1975 में वी वी रमन को भी भारत रत्न दिया गया।
जानने वाली बात यह है कि उस वक्त भी कांग्रेस सत्ता में थी। भारत रत्न के बाद पद्म विभूषण, पद्म भूषण तथा पद्मश्री जैसे पुरस्कार आते हैं। भारत रत्न सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचार, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन को उनके राष्ट्रहित में उनके बेहतरीन योगदान के लिए दिया गया था। आखिरी बार ये सम्मान 25 जनवरी 2019 को सामाजिक कार्यकर्ता नानाजी देशमुख, गायक संगीत निर्देशक भूपेन हजारिका को मरणोपरांत दिया गया तथा भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को पुरस्कार देने की घोषणा की। भारत रत्न भारत के नागरिकों को दिया जाता है, लेकिन मदर टेरेसा को उनके सामाजिक कार्यों तथा दो गैर भारतीय पाकिस्तान के खान अब्दुल गफ्फार खान और दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला को भी ये पुरस्कार दिया जा चुका है। भारत रत्न के बारे में बात करते हैं। इस पदक का डिज़ाइन एक गोलाकार स्वर्ण मेडल था जिसमें सामने सूर्य बना होता था, ऊपर हिंदी में भारत रत्न लिखा हुआ और नीचे पुष्पहार और पीछे की तरफ राष्ट्रीय चिन्ह और मोटो था। लेकिन बाद में इस पदक के डिज़ाइन को बदलकर तांबे के बने पीपल के पत्ते पर प्लेटिनम का चमकता सूर्य बना दिया गया, जिसके नीचे चांदी में लिखा रहता था भारत रत्न, और ये सफ़ेद फीते के साथ गले में पहना जाता है। भारत रत्न के साथ कोई रकम नहीं दी जाती, लेकिन कई सुविधाएं हैं जो सरकार मुहैया कराती हैं। कौन सी हैं ये सुविधाएं? भारत रत्न मिलने वाले व्यक्तियों को जीवन भर इनकम टैक्स नहीं भरना पड़ता। जीवन भर भारत में एयर इंडिया में प्रथम श्रेणी की हवाई यात्रा और प्रथम श्रेणी की रेलवे यात्रा मुफ्त मिलती है। सरकारी कार्यक्रमों में आने का न्योता मिलता है। ज़रूरत पड़ने पर जेड ग्रेड की सुरक्षा दी जाती है। वीवीआईपी के बराबर का दर्जा मिलता है और हर राज्य में स्टेट गेस्ट की सुविधा दी जाती है। विदेश यात्रा में भारतीय दूतावास द्वारा उन्हें हर संभव सुविधा भी मिलती है। बड़ी बात ये नहीं कि पुरस्कार के साथ क्या सुविधाएं मिलती हैं, बल्कि देश का सर्वोच्च सम्मान मिलना बड़ी बात है। ऐसी ही रोचक जानकारियां हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।